एक प्रेसर यूटूब चैनल में आपका स्वागत है लाधा स्वामी बहन जी देखिए बहन जी ये एलोवेरा है तो आप गौर से देखिए प्रकृति ही परमात्मा है जो हमें आखों से दीख रहा है ये सब परमात्मा है और परमात्मा के हर चीज में एक गोड़ है चैन्टी से लेकर के हाती तक सब परमात्मा ने बनाए है सारे जी परमात्मा ने बनाए देखिए एलोवेरा में ये काटे होते हैं देखिए काटे ये और आपने देख्या होगा बेल के पेड़ पे भी काटे होते हैं और बबूल के पेड़ पे भी काटे होते हैं और चंदन पैटों सर्प रहते हैं तो देखिए परम्पिता परमात्मा का चमतकार देखिए चंदन को पेड़ को काटेंगे तो चंदन खुसुख खतम हो जाएगी तो परमात्मा ने सर्प लगाए है ऐसे बेल पत्थर होता है बेल कच्छा तोड़ लेंगे तो पका हुआ कहां से लगाति तो परम्प्रमा ने कितने बंडे बंडे कांटे दीए तो एसलुख परमात्मा ने कितने बड़े-बड़े काटे दीने ऐसे दिए सब्सक्राइब एक पर इसको कोई पसु खाया नहीं तो एलोवेरा भुत ही गुड़कारी होता है इससे खाने से फेट साफ होता है इसका खूदा निकाल कर आप खाएंगे तो भुतने के दर्द में फादा होगा और एलोवेरा खाने से पित के जितने रोग हैं वो सब ठीक होते हैं और इसको आप चेहरा पे भी लगा सकते हैं तो एलोवेरा बहुत फाइदा करता है तो परमात्मा की हर एक जड़ी गूटी दवाई है लुटी तो हमको एलोवेरा प्रतिदन खाना चाहिए उसे बुखार भी ठीक हो जाता है बलेंड प्रेशर में भी लाब देता हैं पर सक्राइब बहुत अच्छा साफ होता है और सबसे अच्छा तो यह चहरु साफ्क टा कील वहां से साफ्क तो हमको अलो वेरा करें इस तरह यदी लगाएंगे तो फोय जब पड़े हछा चोट लगत तो इसको हलबी लकारे लुपणी बना करके बहुत डाधा करता है तो ओंगों की हर जड़ी वूटी हमारा नाम देती है तो गुरु जी ने भी कहा है ला कि जो आँखों से दीख रहा है सब परमात्मा है तो मैं जैपाल सिंग आरिया अध्यक्ष महरसी द्यानव चैरेटिवे जैसेवा ट्रस्ट बलेंसर मेरा मुबाइल नमबर अठानवाइश सतानवाइश 8804 जैहें जै भारत